नमस्कार, न्यूज पॉइंट लेकर हाजिर हूं मैं राजीव। दोस्तों, राहुल गांधी ने आज फिर नरेंद्र मोदी सरकार को एक नई चेतावनी दे दी है कि केंद्र सरकार में ज्यादा दम नहीं है और इंडिया गठबंधन हमेशा की तरह मजबूती से गरीबों के हक में आवाज उठाएगा, संविधान की रक्षा का प्रण निभाते रहेगा। जी हां, आज दरअसल राहुल गांधी वायनाड में थे, जहां अपनी जीत के लिए उन्होंने लोगों का आभार प्रकट किया और साथ ही ये भी बताया कि वे रायबरेली को चुने या वायनाड को, किसी भी फैसले से जनता खुश ही होगी। खुश नहीं होगी की बात नहीं, खुश ही होगी। यानी कि चाहे वो वायनाड में रहें या रायबरेली में रहें, लेकिन जनता किसी भी फैसले से खुश होगी। और वहीं जनता को उन्होंने याद भी दिलाया कि मोदी ने किस तरह नकारात्मक चुनाव प्रचार किया और कैसे देश को धोखे में रखा, लेकिन इंडिया गठबंधन अब नजर बनाए रखेगा कि मोदी सरकार लोगों को गुमराह न कर सके। क्या कुछ कहा है राहुल गांधी ने, आइए जरा सुन लेते हैं उनकी जुबानी, चर्चा आगे बढ़ाते हैं, सुनिए।
And many people are speculating Wayanad or Raebareli. Everybody knows the answer to this question except myself. You know, in politics, everybody knows everything except the person who's doing it. So, don't worry, both Raebareli and Wayanad will be very happy with my decision.
सब लोग यहां पर अपने अपने हिसाब से अंदाजा लगा रहे हैं कि मैं रायबरेली को चुनूंगा या वायनाड को चुनूंगा और ये डिसीजन मैं किस पे लूंगा, यानी कि या तो मैं वायनाड में रहूंगा या मैं रायबरेली को चुनूंगा। ये अभी तक मैं नहीं सोच पाया हूं, मैं नहीं समझ पाया हूं, लेकिन बाकी सब लोग, इस देश की जो जनता है या देश के जो समीक्षक हैं वो सब समझ चुके हैं। लेकिन कह रहे हैं कि कोई भी हो, चाहे वायनाड हो या रायबरेली हो, जिसको भी मैं चुनूं, डिसीजन जो मेरा होगा वो अच्छा ही होगा, यानी कि जनता उससे खुश ही होगी। आप जानते हैं कि राहुल गांधी ने कल रायबरेली के लोगों का शुक्रिया अदा किया था और आज वो वायनाड पहुंचे। akhilesh yadav भी इसी तरह कन्नौज और मैनपुरी के लोगों को धन्यवाद कह रहे हैं। यानी इंडिया गठबंधन के नेता अब भी जमीन से जुड़कर काम करने में लगे हैं और बता रहे हैं कि आने वाले वक्त में वो किस तरह NDA सरकार पर निगरानी रखने वाले हैं। इधर खुद NDA के भीतर अब दरार दिखने लगी है। जी हां, दरारें दिखने लगी हैं NDA के अंदर। आज एकनाथ शिंदे जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं, उनका बयान आया जिसमें वो 400 पार के नारे के नुकसान बता रहे हैं। जी हां, शिंदे कह रहे हैं कि जो 400 पार का नारा था उससे हमें नुकसान हुआ है। सुनिए जरा एकनाथ शिंदे कह क्या रहे हैं।
पिछले 10 साल में जो मोदी जी ने काम किया, मोदी जी अभी तीसरी बार 10 साल में जो काम किया मोदी जी ने, हमने देखा है कि इतने निर्णय उन्होंने लिए, इतने निर्णय उन्होंने लिए कि पिछले 50-60 सालों में निर्णय नहीं हुए थे, उतने निर्णय 10 साल में हुए। लेकिन क्या हुआ, इसके अंदर कुछ फॉल्स नैरेटिव सेट करने की वजह से ये कुछ जगह पर हमें नुकसान हुआ है। महाराष्ट्र में भी नुकसान हुआ है। संविधान बदलेंगे, संविधान बदलेंगे, ये होगा, रिजर्वेशन जाएगा, फलाना होगा, कुछ कुछ भी नहीं होने वाला था। लेकिन 400 पार वाला आंकड़ा जो है उसके वजह से लोगों के दिमाग में एकदम ऐसी बात हो गई कि ये सब आगे जाके कुछ गड़बड़ होगी। लेकिन मोदी जी को देश की सेवा करने वाले हैं, मोदी जी ने अपना जीवन जो देश को समर्पित किया है और 10 साल में एक भी छुट्टी नहीं लेने वाला प्रधानमंत्री कौन है, तो उनका नाम नरेंद्र मोदी जी है। तो
इसको कहते हैं नीचे से हाथ लगाना। आप जानते हैं दोस्तों कि होता क्या है कि आप जो ओरिजिनल बातें हैं वो कह दीजिए, लेकिन उसके बाद धीरे से ये भी बताइए कि नहीं जी मोदी जी तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन 400 नारा किसने दिया था? 400, अब की बार 400 पार। याद कीजिए, पहली बार ये नारा नरेंद्र मोदी ने दिया था। और संविधान बदल देंगे ये बात इन्हीं के लोगों ने, बीजेपी के लोगों ने, NDA के लोगों ने कहते हुए उन लोगों से आपने सुने। लेकिन क्या इस नारे के खिलाफ नरेंद्र मोदी ने कभी आवाज बुलंद की? कभी बोला उन्होंने कि नहीं ये नारा गलत है, ऐसा नहीं होने जा रहा है? नहीं बोला। बाद में वो कह रहे थे। तो यहां पर एकनाथ शिंदे साफ साफ कह रहे हैं कि हमें इस 400 पार के नारे से दिक्कत हुई, दिक्कत ही नहीं बल्कि जो सीटें कम हुई हैं उसमें ये 400 नारा, जो 400 पार का नारा है, ये बड़ा योगदान देता हुआ नजर आया। और इसके अलावा जो तमाम ऐसे मसले जिसमें संविधान की बात की आएंगे तो संविधान बदल देंगे, ये सब यहां हावी रहा। और इसीलिए महाराष्ट्र में शिंदे गुट को, मोदी का गुट बीजेपी को और पवार गुट एनसीपी को वहां कम सीटें आई हैं। मंत्रालय बंटवारे के बाद अब महाराष्ट्र से जो है ये नई तरह की नाराजगी सामने आ रही है। इन बातों को आप अगर ध्यान से गौर फरमाइए तो समझ में आता है। वहीं Nitish Kumar और चंद्रबाबू नायडू के बीच भी नाराजगी दिख रही है। केंद्र की NDA सरकार के बाद अब आंध्र प्रदेश में भी NDA और ओडिशा में बीजेपी की सरकार का गठन हो गया है। आज दोनों राज्यों में नए मुख्यमंत्रियों ने शपथ ग्रहण की। आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू रिकॉर्ड चौथी बार सीएम बने और वहीं ओडिशा में 4 बार के सीएम नवीन पटनायक की जगह अब बीजेपी के मोहन मांझी ने शपथ ली है। ओडिशा ने तो बीजेपी को पूर्ण बहुमत हासिल करवा दिया, यानी ओडिशा में बीजेपी पूर्ण बहुमत हासिल करके सत्ता पर काबिज हो गई। लेकिन आंध्र प्रदेश में महज 8 सीटें जीतकर ही सत्ता में शामिल होने का कमाल बीजेपी ने फिर से किया है, ताकि वो भारत के नक्शे में दिखा सके कि कितने राज्यों में भगवा रंग फैल गया है। लेकिन बीजेपी जो नक्शा देश को दिखाना चाह रही है वो असल तस्वीर से काफी अलग है। दोस्तों, सच तो ये है कि बीजेपी के लिए इस बार केंद्र पर ही भगवा रंग चढ़ाना मुश्किल हो गया है और इसके साथ ही मुश्किल खड़ी हो गई है कि वो सरकार को गिरने से कैसे बचाए। अब तक नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू के सहारे खड़ी हुई सरकार में एक नई परेशानी और आ गई है। अब नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू के बीच ही दरार दिखने लगी है। आपको बता दूं कि आज चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण में बीजेपी की टॉप लीडरशिप यानी मोदी, शाह, नड्डा, नायडू, इन सब के अलावा एकनाथ शिंदे, अनुप्रिया पटेल, चिराग पासवान सब पहुंचे। लेकिन जी हां, लेकिन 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 नीतीश बाबू ने इस कार्यक्रम से दूरी बनाए रखी। तेजस्वी यादव ने तो पहले ही कहा था कि चाचा 4 जून के बाद कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं। हालांकि फिलहाल नीतीश कुमार NDA सरकार में शामिल हैं और अब तक कोई बड़ा कदम उन्होंने नहीं उठाया है। लेकिन पहले मंत्रालय बंटवारे में बीजेपी से जो नाखुशी नजर आई, यानी मंत्रालय में जो मंत्री पद है उसके बंटवारे से नीतीश बाबू और खासकर उनकी पार्टी की बीजेपी से नाराजगी, नाखुशी नजर आई और अब वही नाखुशी नीतीश कुमार की नायडू से भी दिख रही है। इसका एक कारण तो यह हो सकता है कि नीतीश कुमार नायडू के सामने खुद को उपेक्षित महसूस कर रहे हों, क्योंकि चर्चाएं तेज हैं कि लोकसभा अध्यक्ष का पद आंध्र प्रदेश के खाते में और नायडू के परिवार में ही जा सकता है। दरअसल डी पुरंदेश्वरी जो नायडू की सिस्टर इन लॉ हैं और बीजेपी नेता हैं, उन्हें यह पद मिल सकता है। जबकि नीतीश कुमार को बड़ी आस थी कि रेल मंत्रालय की जिम्मेदारी पहले की तरह उन्हें मिले और वो ना हो तो कम से कम लोकसभा अध्यक्ष उनकी पार्टी के सांसद को बनाया जाए। बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश तक NDA में जिस तरह की दरारें दिखने लगी हैं दोस्तों, वो कब बड़ी हो जाएं और कब मोदी सरकार उन दरारों में समाकर खत्म हो जाए, ये कहा नहीं जा सकता है। लेकिन क्या मोदी और शाह इन दरारों को भर पाएंगे? आज इसी पर चर्चा करेंगे। लेकिन चर्चा आगे बढ़ाएं उससे पहले दो बाइट आपको और सुनाना चाहता हूं। एक बाइट आज की राहुल गांधी की, और ये राहुल गांधी की बाइट आज उसी वायनाड की है जहां राहुल गांधी पहले तो भी आप सुन रहे थे कि क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं चाहे रायबरेली में रहूं या वायनाड में रहूं, यानी कि इन दोनों में से किसी भी सीट को मैं लूं, लेकिन देश की जनता का ही भला होगा। दूसरी बाइट जरा सुनिए क्या कह रहे हैं राहुल गांधी।
और सिर्फ अयोध्या में नहीं भाई और बहनों, सिर्फ अयोध्या में नहीं, Varanasi. And the truth is That what we have today is a crippled government, a government that has been beaten so badly by the Indian alliance that it cannot walk straight. Certainly not a government that is going to capably lead this country. The India Alliance and the Congress Party has also completely destroyed the idea of Mr. Narendra Modi. Today, the Narendra Modi you see is a completely different Narendra Modi than before the elections.
आज जो नरेंद्र मोदी को आप देख रहे हैं, क्या ये नरेंद्र मोदी वही हैं जो इलेक्शन से पहले के थे? यहाँ तमाम बातें यहाँ रखते हुए राहुल गांधी, लेकिन उसी नरेंद्र मोदी, इन्हीं नरेंद्र मोदी पर कल इन्होंने हमला बोला था और बहुत ही शानदार हमला बोला था इन्होंने रायबरेली से। जरा उसको भी सुन लीजिए। रायबरेली से कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी चुनाव हार जाते वाराणसी से। देखिए जरा रायबरेली में राहुल गांधी कल क्या कह रहे थे।
और सिर्फ अयोध्या में नहीं भाई और बहनों, सिर्फ अयोध्या में नहीं, वाराणसी में जान बचा के निकले हैं प्रधानमंत्री। और मैं आपको कहता हूं और बहन से कह रहा हूं, अगर ये लड़ जाती वाराणसी में, अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री 2-3 लाख वोटों से वाराणसी का चुनाव हार जाते। मैं ये बात अहंकार से नहीं कह रहा हूं, मैं ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को हिंदुस्तान की जनता ने मैसेज दिया है, ये आपकी जो राजनीति है हमें अच्छी नहीं लगी, हम इसके खिलाफ हैं, हम नफरत के खिलाफ हैं, हम हिंसा के खिलाफ हैं, हम मोहब्बत का देश चाहते हैं, हम प्रगति चाहते हैं, हम बेरोजगारी के खिलाफ हैं। आपने 10 साल इस देश में बेरोजगारी फैलाई, नफरत फैलाई, हिंसा फैलाई और हिंदुस्तान की जनता ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को जवाब दिया है।
तो सुन रहे थे आप सीधा सीधा यहाँ सीधी चुनौती कि अगर बहन लड़ जाती तो 2-3 लाख वोट से हार जाते, और जिस नफरत की राजनीति आप करते रहे उसे इस देश की जनता ने नकार दिया है। ये कल कह रहे थे और कमोबेश इसी बात को आज आगे बढ़ाते हुए वायनाड में राहुल गांधी नजर आए। आप जानते हैं कि चाहे रायबरेली हो या वायनाड, इन दोनों में से एक सीट तो रायबरेली को छोड़नी होगी और उनमें से कौन सी सीट ये छोड़ेंगे। इस बीच ये तस्वीर देखिए, ये तस्वीर है जब अमित शाह पहुंचे सीधे। अमित शाह जब पहुंचे हैं चंद्रबाबू नायडू के विजयवाड़ा में जहां चंद्रबाबू नायडू शपथ ग्रहण कर रहे थे वहां पहुंचे। और ये जो फूलों का गुलदस्ता है, जरा इसको और अच्छे से दिखाइए। ये एक गुलदस्ता ये दे रहे हैं अमित शाह, जरा शुरुआत से दिखा दीजिए। गुलदस्ते का लेन देन बड़ा बड़ा, अभी शुरुआत से जरा देखिए, गौर से देखिए इस तस्वीर को। यहाँ और कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप एक गुलदस्ते को कैसे टिकाया जाता है एक जगह, एक हाथ से दूसरे हाथ में। ये गुलदस्ता आया, बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत है ये गुलदस्ता। गुलाब है इसमें, रोजेज हैं काफ़ी। ये अंदर जाता है, उसके बाद यही गुलदस्ता अब जेपी नड्डा देते हैं चंद्रबाबू नायडू को। चलिए, एक गुलदस्ता दो लोग शेयर कर रहे हैं, रिसाइकल कर रहे हैं। यहाँ और कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, ये NDA सरकार है और यहाँ पर नीतीश कुमार नहीं हैं, बाकी सब हैं, नीतीश कुमार नहीं हैं। चलिए आगे बढ़ें और यहीं से।